दोस्तों, आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का करेन्ट अफेयर्स। पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा, लास्ट में एक क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। आज के वीडियो की PDF फाइल आप वीडियो को डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग है प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए और उसमें Online Study Point सर्च करके आप हमें फॉलो कर लीजिए, या मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया हूं, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके आप हमें फॉलो कर सकते हैं और मेरे द्वारा बनाए गए वीडियोज़ को Unacademy बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। जो दोस्त चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में जो बगल में बेल आइकन उसको ऑन कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग उसी टाइम पे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ मिलती रहे दोस्तों। और यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके सपोर्ट करिए चैनल को, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में ताकि उनकी भी हेल्प मदद हो सके। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों। एशियाई टूर शीर्षक जीतने वाले सबसे कम उम्र के भारतीय गोल्फर कौन बन गए हैं? दोस्तों, एशियाई टूर शीर्षक जीतने वाले सबसे कम उम्र के भारतीय गोल्फर बन गए हैं विराज मदप्पा, यानी ऑप्शन भी राइट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, भारतीय गोल्फर जो हैं विराज मदप्पा एशियाई टूर पर जीतने वाले सबसे कम उम्र के भारतीय बन गए हैं। और आपको बता दें कि उन्होंने बेंगलोर में टेक सॉल्यूशंस मास्टर में एशियाई टूर पर अपना पहला खिताब जीता है। वह 20 वर्ष के हैं दोस्तों। इससे पहले आपको बता दें कि यह रिकॉर्ड किसके पास था, तो यह रिकॉर्ड था गगनजीत भुल्लर के पास, और इन्होंने जो है तो 21 साल और 3 महीने की उम्र में इंडोनेशिया इन्विटेशनल जीता था, ठीक है, 21 साल की उम्र में, जबकि विराज मदप्पा 20 वर्षीय हैं, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे बात करें गगनजीत भुल्लर की, तो ये भी प्रसिद्ध भारतीय गोल्फर हैं और इनके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। इनका जन्म हुआ था कपूरथला पंजाब में और इनका जन्म तिथि है 17 अप्रैल 1988 को। और दोस्तों यहाँ पे बात कपूरथला की हो रही है तो कपूरथला से रिलेटेड एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है। रेल कोच फैक्ट्री जो है कहाँ स्थित है? कपूरथला पंजाब में, ठीक है। और दोस्तों पंजाब की राजधानी है चंडीगढ़। पंजाब के जो वर्तमान में सीएम हैं वो है कैप्टन अमरिंदर सिंह। कौन है सीएम? कैप्टन अमरिंदर सिंह, ठीक है। और इसके अलावा दोस्तों बता दें गगनजीत भुल्लर को जो तो 2013 में अर्जुन अवार्ड मिला था। कब मिला था? 2013 में, ठीक है। और अर्जुन अटवाल दोस्तों ये जो है तो ब-, ये भी प्रसिद्ध भारतीय गोल्फर हैं और ज्योति रंधावा भी बहुत ही प्रसिद्ध गोल्फर हैं। इनके नाम आपको याद रखना है क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लेता है कि अर्जुन अटवाल का संबंध किस खेल से है, ठीक है। यहाँ पे आपको गोल्फ के बारे में थोड़ा सा बता देते दोस्तों, गोल्फ से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा आता है। आपको बता दें कि आधुनिक गोल्फ खेल का जो सर्वप्रथम स्कॉटलैंड, स्कॉटलैंड में शुरू हुआ था। कहाँ पे शुरू हुआ था आधुनिक गोल्फ खेल? स्कॉटलैंड में। इसके अलावा दोस्तों आधुनिक गोल्फ में पुरुषों के जो ग्रैंड स्लैम में 4 टूर्नामेंट होते हैं, आपको बता देता हूँ, Masters Open, US Open, British Open और Professional Golfers Association of America, ये चैंपियनशिप है, ठीक है। इसके अलावा एक क्वेश्चन पूछा था कि टी शब्द का संबंध किससे है, तो ये है गोल्फ से, जो कि समतल भूमि जहां से पहला शॉट लगाया जाता है उसको टी कहते हैं।
इसके अलावा जो दोस्तों आपको बता देते हैं गोल्फ की जो प्रमुख ट्रॉफियाँ हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। तो बाकर कप, सर्किट कप और राइडर कप का संबंध किससे है? तो ये तीनों कप का संबंध है गोल्फ से, बाकर कप, सर्किट कप तथा राइडर कप। क्वेश्चन क्या बनता है, राइडर कप का संबंध किस खेल से है? तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, गोल्फ से है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे जो गोल का खेल होता है किसमें होता है, वो कोर्स में होता है, जो परिसर का नाम होता है वो कोर्स में खेला जाता है, ठीक है। तो इतने सारे फैक्ट आपको ये पता चल जाते हैं, ये सब आप नोट डाउन करके और रिवीजन करते रहिएगा ताकि आपको याद हो जाए। तो एशियाई टूर शीर्षक जीतने वाले सबसे कम उम्र के भारतीय गोल्फर कौन बन गए हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी विराज मडप्पा। इससे पहले गगनजीत भुल्लर थे, ठीक है। पूरा वीडियो लास्ट तक देखिएगा। आज के क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज के, ठीक है, लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगला क्वेश्चन है, वन्य जीव संरक्षण के लिए भारत के पहले जेनेटिक बैंक का उद्घाटन किस शहर में हुआ है? दोस्तों वन्य जीव संरक्षण के लिए भारत के पहले जेनेटिक बैंक का उद्घाटन हुआ है हैदराबाद में। ऑप्शन भी राइट है। देखिए दोस्तों, राष्ट्रीय वन्यजीव अनुवांशिक संसाधन बैंक का उद्घाटन हैदराबाद तेलंगाना में लुप्त प्राय प्रजातियों की सुविधा के संरक्षण के सेलुलर और आणविक जीव विज्ञान प्रयोगशाला में केंद्र में किया गया है। कहाँ पे किया गया है? सेलुलर और आणविक जीव विज्ञान प्रयोगशाला में हैदराबाद में किया गया है। और आपको बता दें कि भारत का पहला अनुवांशिक संसाधन बैंक है जहां अनुवांशिक सामग्री को जन्म के लिए संग्रहित किया जाएगा, जो लुप्त प्राय और संरक्षित जानवरों को संरक्षण के कारण होगा, ठीक है। तो वन्य जीव संरक्षण के लिए भारत के पहले जेनेटिक बैंक का उद्घाटन कहाँ पे, किस शहर में हुआ है? तो ये हुआ है दोस्तों हैदराबाद में, यानी ऑप्शन भी राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, युवाओं को कौशल विकास का अधिकार प्रदान करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया? तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो युवाओं को कौशल विकास का अधिकार प्रदान करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है छत्तीसगढ़। ऑप्शन भी राइट है। देखिए दोस्तों, छत्तीसगढ़ के सीएम हैं रमन सिंह ने घोषणा की कि छत्तीसगढ़ युवाओं को कौशल का अधिकार प्रदान करने के लिए देश के 28 अन्य राज्यों में से पहला है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री ने कौशल विकास राज्य मंत्री जो हैं अनंत कुमार हेगड़े के साथ राज्य में स्किल ऑन व्हील की सरकार की परियोजना शुरू करने के लिए 15 कौशल रथों को ध्वजांकित किया है। आपको बता दें कि परियोजना के बारे में जागरूकता पैदा करने के उद्देश्य से रथों द्वारा पहले चरण में 13 जिलों और दूसरे चरण में शेष 14 जिलों का दौरा किया जाएगा। छत्तीसगढ़ की राजधानी है नया रायपुर और छत्तीसगढ़ के सीएम आपको बता चुका हूँ रमन सिंह है। और अभी आपको बता दें कि जो अभी राज्यपाल थे इनके छत्तीसगढ़ के, उनका भी कल जो है तो निधन हो गया है, ठीक है, बलराम दास जी टंडन का। तो युवाओं को कौशल विकास का अधिकार प्रदान करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बन गया है? ये बन गया छत्तीसगढ़। इसके अलावा यहाँ पे छत्तीसगढ़ का एक आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताता हूँ, खाद्य सुरक्षा विधेयक पारित करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा था? तो दोस्तों खाद्य सुरक्षा विधेयक पारित करने वाला देश का पहला राज्य था वो था छत्तीसगढ़। ये भी फैक्ट आपको बिल्कुल याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, एनडीएमसी स्मार्ट सिटी परियोजना का उद्घाटन किसने किया है? तो एनडीएमसी यानी दिल्ली नगर पालिका परिषद स्मार्ट सिटी परियोजना का उद्घाटन किया है भारत के गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने, यानी ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, जो भारत के केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने स्मार्ट सिटी परियोजना को शुरू किया है, जो नई दिल्ली की विश्व स्तरीय शहर के रूप में उभरने में मदद करेगा और इस परियोजना का दायित्व तो नई दिल्ली नगर पालिका परिषद यानी एनडीएमसी द्वारा लिया गया है। इसके अलावा आपको बता दें कि राजनाथ सिंह द्वारा उद्घाटन की गई विभिन्न परियोजनाओं में स्मार्ट स्मार्ट पोल्स और सौर वृक्ष विचार केंद्र, 50 एलईडी इंटरैक्टिव स्क्रीन, अंबेडकर वाटिका और कई अन्य चीज़ें शामिल हैं। ठीक है, और यहाँ पे दोस्तों आपको बता दें कि जो राजनाथ सिंह का निर्वाचन क्षेत्र है वो लखनऊ है, क्योंकि राजनाथ निर्वाचन क्षेत्र भी पूछ लेता है कई बार, तो लखनऊ से निर्वाचन क्षेत्र है इनका। और बात करें प्रकाश जावड़ेकर की, तो वर्तमान में ये मानव संसाधन विकास मंत्री हैं। ठीक है, मानव संसाधन विकास मंत्री कौन है? प्रकाश जावड़ेकर। और अरुण जेटली जी वर्तमान में फाइनेंस मिनिस्टर हैं, वित्त मंत्री हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है जो तो ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2018 में पहले स्थान पर कौन सा राज्य है? तो ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2018 में दोस्तों फर्स्ट नंबर पर है, वो है कौन सा राज्य? वो है दोस्तों पुणे, ऑप्शन भी राइट हो जाएगा। ठीक है, देखिए दोस्तों, केंद्रीय आवास और शहरी विकास मंत्री जो है हरदीप सिंह पुरी ने ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स यानी जीवन सुगमता सूचकांक, जीवन सुगमता सूचकांक 2018 जारी किया है, जिसमें कुछ प्रसिद्ध शहर जिसमें शीर्ष में अपना नाम दर्ज करवाने में असफल रहे हैं। और इंडेक्स के तहत दोस्तों कुल 111 शहरों को सूचीबद्ध किया गया है। इसमें आपको बता दें कि पुणे जो तो टॉप पर है पहले नंबर पर, जबकि नई मुंबई दोस्तों इसमें दूसरे नंबर पर है। जो नई मुंबई है दोस्तों, नवी मुंबई को दूसरे नंबर पर है। इसके अलावा आपको बता दें कि ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स वैश्विक और राष्ट्रीय मानकों के संबंध में शहरों की जीवितता का आकलन करने और शहरी नियोजन और प्रबंधन के प्रति प्रोत्साहन करने के लिए एक सरकारी पहल है। आपको बता दें कि इसमें जो तो चार पैरामीटर के आधार पर रैंक किया जाता है। इसमें जो तो संस्थागत, सामाजिक, आर्थिक और शारीरिक। ठीक है, इसमें जो शीर्ष पांच शहर हैं, टॉप फाइव वो सिटी दोस्तों बता दें, फर्स्ट नंबर पर पुणे, सेकंड पर है मुंबई, थर्ड पर है ग्रेटर मुंबई और फोर्थ पर है तिरुपति और फिफ्थ पर है चंडीगढ़। ठीक है, इसमें जो सूची में नीचे से तीन शहर कौन है, लोवेस्ट थ्री सिटीज़ कौन सी हैं, तो वो है एक सौ ग्यारहवें नंबर पर रामपुर, फिर है एक सौ दसवें नंबर पर कोहिमा और एक सौ नौवें नंबर पर है पटना। तो टॉप पर है पुणे। ठीक है, तो ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2018 में फर्स्ट नंबर पर यानी पहले स्थान पर कौन सा आ, कौन सा इसमें शहर है, तो वह है दोस्तों पुणे। ठीक है, ऑप्शन भी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शहर दुनिया का सबसे जीवंत शहर बन गया है? तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दुनिया का सबसे जीवंत शहर दोस्तों बन गया है, वो बन गया है वियना, यानी ऑप्शन सी राइट है। देखो दोस्तों, वियना ने इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के ग्लोबल लाइब्रेलिटी इंडेक्स के शीर्ष पर पहली बार मेलबर्न को पीछे छोड़कर पहला स्थान हासिल किया है। इसके अलावा बता दें दमिश्क ने नाइजीरिया में ढाका और लागोस के बाद अंतिम स्थान बरकरार रखा है। और आपको बता दें सर्वेक्षण में बगदाद और काबुल जैसे दुनिया के सबसे खतरनाक राजधानियाँ शामिल हैं इसमें। ठीक है, और बात करें वियना की तो ये है दोस्तों ऑस्ट्रिया की कैपिटल है वियना, और यहाँ के जो प्रेसिडेंट है वो अलेक्जेंडर ब्लेन, ठीक है, अलेक्जेंडर ब्लेन यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। तो कौन सा शहर दुनिया का सबसे जीवन शहर बन गया? ये बन गया वियना, ऑस्ट्रिया की कैपिटल। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में किस राज्य के हाईकोर्ट ने खुद को कानूनी अभिभावक नियुक्त किया है? तो दोस्तों हाल ही में जो तो उत्तराखंड हाई कोर्ट ने गायों के लिए कानूनी अभिभावक के रूप में कार्य करेगा। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि उत्तराखंड जो हाई कोर्ट उच्च न्यायालय ने कहा है वो राज्य में गायों के कानूनी अभिभावक के रूप में कार्य करेगा। इसके लिए गायों के। इसके अलावा आपको बता दें अदालत ने दोस्तों पेरेंट पट्रिया सिद्धांत का हवाला देते हुए किया है। और ये क्या है पेरेंट पट्रिया? दोस्तों यह एक ऐसा सिद्धांत है जिसमें न्यायालय अपनी निहित शक्ति और अधिकारों के साथ उनके अभिभावक के रूप में कार्य करता है, जो स्वयं की देखभाल करने में असमर्थ रहते हैं। और आपको बता दें कि अदालत ने राज्य में गाय, बैल, सांड, बछिया, बछड़ों की हत्या पर प्रतिबंध लगा दिया है। इससे पहले उत्तराखंड हाईकोर्ट ने जो तो पहले भी ऐसे डिसीजन दे जो दे चुका है दोस्तों, पशुओं को कानूनी व्यक्ति के रूप में जो मान्यता दे चुका है उत्तराखंड हाईकोर्ट, ठीक है। तो हाल ही में किस राज्य के हाई कोर्ट ने उच्च न्यायालय ने खुद को कानूनी अभिभावक नियुक्त किया? इसका राइट आंसर होगा option D Uttarakhand high court. अगला क्वेश्चन है, सरकार ने पीएनबी धोखाधड़ी मामले में किस बैंक की पूर्व एमडी उषा अनंत सुब्रमण्यम को बर्खास्त कर दिया है? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी इलाहाबाद बैंक, ठीक है, इलाहाबाद बैंक। देखिए दोस्तों सरकार ने पीएनबी धोखाधड़ी मामले में जो है तो इलाहाबाद बैंक की पूर्व एमडी उषा अनंत सुब्रमण्यम को बर्खास्त कर दिया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी अजय जयराम ने 12 अगस्त 2018 को वियतनाम ओपन में कौन सा पदक अपने नाम किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रजत पदक, ठीक है। भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी अजय जयराम ने दोस्तों 12 अगस्त को वियतनाम ओपन में रजत पदक अपने नाम कर लिया है, यानी ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना का कौन सा जहाज 13 से 16 अगस्त तक फिजी की यात्रा पर रवाना हुआ है? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option A INS Sahyadri. देखो दोस्तों फिजी के साथ अपने द्विपक्षीय संबंधों को और मजबूत बनाने के लिए जो भारतीय नौसेना का जहाज है आईएनएस सह्याद्री सद्भावना यात्रा पर सुवा बंदरगाह पहुंचा है, ठीक है, यानी ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हाल ही में किस राज्य के गवर्नर का पद पर रहते हुए निधन हो गया? तो मैं आपको पहले बता चुका हूँ, तो छत्तीसगढ़ के जो राज्यपाल हैं दोस्तों बलराम दास टंडन का 14 अगस्त को अंबेडकर अस्पताल में निधन हो गया। वो पिछले कुछ दिनों से बीमार थे, ठीक है। चलिए वहीं राजस्थान के राज्यपाल की बात करें तो वह कल्याण सिंह, बिहार की बात करें तो बिहार के वर्तमान टाइम पर राज्यपाल है सत्यपाल मलिक, केरल के राज्यपाल हैं पी सतशिवम। तो ये सारे राज्यपाल आपको याद रखना है, एग्जाम में पूछा आता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, विश्व के किस शहर में हिंदू देवी लक्ष्मी के नाम पर शहर का नाम रखा गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए किचिजोजी टोक्यो में, ठीक है। देखिए दोस्तों जापान के पास एक शहर है किचिजोजी, जो कि इनके नाम पर हिंदू देवी लक्ष्मी के नाम पर रखा गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, एक सर्वेक्षण के तहत निम्नलिखित में से किसे भारत के सबसे अमीर महिला घोषित किया है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी स्मिता कृष्णा गोदरेज। देखिए दोस्तों, आपको बता दें, एक सर्वेक्षण के तहत जो तो स्मिता कृष्णा गोदरेज को भारत की सबसे अमीर महिला के रूप में जो तो किया है। आपको बता दें कि स्मिता वी कृष्णा को कोटक वेल्थ हुरून सबसे अमीर महिला दो हज़ार अठारह सूची में पहले स्थान पर रखा गया है। और आपको बता दें दोस्तों कि एच सी एल के सी और कार्यकारी निदेशक जो है रोशनी नादर सूची में दूसरे स्थान पर हैं। ठीक है, कौन? रोशनी नादर सेकंड नंबर पर है। और टाइम्स ग्रुप की जो चेयरपर्सन इंदु जैन सूची में थर्ड नंबर पर है। ठीक है, इंदु जैन थर्ड नंबर पर है। और बायो, देखो दोस्तों, बायोकैन के संस्थापक और प्रबंध निदेशक किरण मजूमदार शाह सूची में चौथे स्थान पर है। ठीक है, तो फर्स्ट नंबर पर कौन है? स्मिता कृष्णा गोदरेज। अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से किसे प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ जो तो नियुक्त किया गया है? राइट आंसर हो जाएगा आशीष कुमार भूटानी। देखिए दोस्तों, आशीष कुमार भूटानी को प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना का मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ नियुक्त किया गया है, यानी ऑप्शन भी राइट है। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, स्वच्छ रेलवे स्टेशन सर्वेक्षण में कौन सा स्टेशन प्रथम स्थान पर है? तो स्वच्छ रेलवे स्टेशन सर्वेक्षण दोस्तों प्रथम स्थान पर है वो है जोधपुर, यानी ऑप्शन डी राइट है। देखिए दोस्तों, रेल मंत्री जो है पीयूष गोयल ने स्टेशनों की सफाई रैंकिंग सर्वे में जोधपुर को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ, जबकि जयपुर दूसरे स्थान पर है। ठीक है, जयपुर सेकंड नंबर पर है, जोधपुर फर्स्ट नंबर पर है। तो स्वच्छ रेलवे सर्वेक्षण में कौन सा स्टेशन प्रथम स्थान पर, यह है जोधपुर। अब देख लेते हैं दोस्तों कल का आंसर। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन बनी है? राइट आंसर था दोस्तों इसका ऑप्शन है गीता मित्तल। लगभग सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का सवाल, आज का क्वेश्चन दोस्तों, रोजर्स कप 2018 के विजेता कौन है? दोस्तों रोजर्स कप 2018 के विजेता कौन है? आपको इसका राइट आंसर कमेंट बॉक्स जरूर लिखना है, ऑप्शन आपके सामने है। यदि आपने कल की वीडियोस नहीं देखी, जस्ट यहाँ पे प्ले होगी, आप देख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि आपने देखी होगी तो आपको आंसर पता होगा। ठीक है, आप हमारे फेसबुक पेज को जरूर लाइक कर लीजिए, साथ ही साथ Instagram पे फॉलो कर लीजिए और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको ऐसी और भी PDF फाइल्स मिलती रहें। सारे जो तो लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में देगी है, उस लिंक पर क्लिक करके हमें फॉलो जरूर कर लीजिए। और साइंस के बहुत सारे नोट्स आपको हमारे फेसबुक पेज पे मिल जाएंगे, तो जरूर फॉलो कर लीजिए, लाइक कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम, happy independence day to all.